गाइस, अगर आप अपना जो फ़ोन पे है उसका upi pin भूल गए हैं, आपको फ़ोनपे का जो upi pin है वो याद नहीं है, तो आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे मात्र आप एक मिनट के अंदर ही अपना जो फ़ोन पे है उसका upi pin पता कर पाओगे। तो उसके लिए गाइस यहाँ पे आपको सबसे पहले आपका जो फ़ोन पे एप्लीकेशन है उसे यहाँ से ओपन कर लेना है। यहाँ पे मैंने मेरा फ़ोन पे एप्लीकेशन को यहाँ से ओपन कर लिया है। उसके बाद में आप जैसे ही फ़ोन पे एप्लीकेशन को ओपन करोगे आपके सामने कुछ इस तरीके का यहाँ पे इंटरफेस आ जाएगा। अब गाइस यहाँ पे हमें जो हमारा फ़ोन पे है उसका upi pin हम भूल गए हैं, तो यहाँ पे एग्जांपल के लिए मैं पहले आपको एक बार से इसका जो upi pin है वो यहाँ पे चेक करा देता हूँ। तो बैलेंस चेक पे मैं क्लिक करता हूँ, उसके बाद में मेरी बैंक पे मैं क्लिक करता हूँ। Then guys यहाँ पे मैं upi pin एंटर कर लेता हूँ। देख सकते हो मैंने upi pin एंटर कर लिया है। Then उसके बाद में मेरे सामने कुछ इस तरीके से यहाँ पे इंटरफेस दिखा रहा है कि यहाँ पे रॉन्ग upi pin, ठीक है। तो आपके सामने भी कुछ इसी तरीके से इंटरफेस आ रहा होगा। तो आपको करना क्या है कि कैसे हमें जो upi pin है उसे पता करें, तो आपको बैक आना है। उसके बाद में यहाँ पे आपका प्रोफाइल वाले आइकन है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद में यहाँ पे ये कुछ इस तरीके से आपके सामने खुल जाएगा। उसके बाद में यहाँ पे आप देख सकते हो यूपीआई लिखा रहा है बैंक, इस पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद में यहाँ पे गाइस कुछ इस तरीके से आपके सामने इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे अकाउंट डिटेल दिखाई दे रही है। उसके बाद में यहाँ पे हमारा जो अकाउंट है उसके फोर डिजिट दिखाई दे रहे हैं। अब हमें करना क्या है कि हम जो है हमारा फ़ोनपे का upi pin भूल चुके हैं, तो उसके लिए यहाँ पे आप देख सकते हो upi pin reset और चेंज। हमें चेंज नहीं करना है क्योंकि हमारा जो upi pin है वो हमें याद नहीं है। तो हम डायरेक्टली क्या करेंगे कि रीसेट पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आप देख सकते हो रीसेट लिखा रहा है, इस रीसेट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद में यहाँ पे आपको करना क्या है कि यहाँ पे आप देख सकते हो कि लास्ट छः छः डिजिट आपका जो एटीएम कार्ड है उसके लास्ट के चार अंक यहाँ पे एंटर कर देना है। उसके बाद में यहाँ पे मंथ यहाँ पे एंटर कर देना है और यहाँ पे ईयर कर देना है। उसके बाद में प्रोसीड बटन पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद में आप जैसे ही प्रोसीड बटन पे क्लिक करोगे यहाँ पे कुछ इस तरीके से आपके सामने आएगा। आपके रजिस्ट्रेशन मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा। उसके बाद में यहाँ पे ओटीपी ऑटोमेटिकली यहाँ पे फिलअप कर लिया है। उसके बाद में यहाँ पे ये बोल रहा है कि इंटर एटीएम पिन, जो भी आपका एटीएम कार्ड का जो पिन है जो आपने रख रखा है वो एटीएम कार्ड का जो पिन है वो यहाँ पे आपको डाल देना है। तो यहाँ पे मैं एटीएम कार्ड का पिन को फिलअप कर देता हूँ। मैंने एटीएम कार्ड का पिन को फिलअप कर दिया। Then यहाँ पे मैं ओके पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद में यहाँ पे बोल रहा है कि सेटअप upi pin, ठीक है। तो यहाँ पे मैं upi pin सेट कर लेता हूँ। मैंने upi pin को सेट कर लिया है गाइस। उसके बाद में यहाँ पे मैं राइट वाले पे टिक लगा देता हूँ।
उसके बाद में कंफर्म upi pin जो अभी आपने इंटर किया है नया वाला पिन, वही यहाँ पे दोबारा से upi pin को फिलअप करना है। तो यहाँ पे मैं दोबारा से वही पिन यहाँ पे फिलअप कर लेता हूँ। उसके बाद में यहाँ पे मैंने दोबारा से upi pin को फिलअप कर लिया है। देन यहाँ पे मैं राइट पे टिक लगा देता हूँ। उसके बाद में यहाँ पे थोड़ा सा लोडिंग लेगा, आप देख सकते हो। उसके बाद में यहाँ पे मेरा कुछ टेक्निकल रीज़न की वजह से यहाँ पे ट्राई की बोल रहा है, तो यहाँ पे मेरा जो upi pin है वो चेंज हो चुका है। यहाँ पे गाइस आपका भी जो upi pin है वो चेंज हो जाएगा। उसके बाद में आपको करना क्या है कि यहाँ से पूरी तरीके से इसको कट कर देना है। यहाँ पे कभी कभी बाई चांस आपको प्रॉब्लम हो सकती है, जैसे कि मेरे को इसमें अनेबल टू प्रोसीड बताया है, तो ऐसे में बाई चांस कभी टेक्निकल इशू हो सकता है बैंक की तरफ से, तो आपको घबराना नहीं है, दोबारा से ट्राई कर लेना है। तो चलिए यहाँ पे मैं बैंक बैलेंस पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद में फिर से इसी पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद में यहाँ पे जो upi pin आपने नया बनाया है वो यहाँ पे डाल देना है, तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। यहाँ पे मैंने upi pin को फिलअप कर लिया। उसके बाद में राइट वाला टिक लगाना है। उसके बाद में यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे अब कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुआ है। देन ना ही मेरा जो पिन है वो यहाँ पे रॉन्ग बताया है, आपके सामने ही यहाँ पे मैंने मेरा जो पिन है वो चेंज कर लिया है। देन यहाँ पे मेरा जो बैलेंस है वो भी यहाँ पे मैंने चेक कर लिया है। तो इसी तरीके से गाइस आप भी अपना फ़ोनपे का upi pin है वो यहाँ पे जो भूल गए हैं उसे पता कर सकते हो।
वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लेना।